स्टूडेंट्स, आपका फिर से स्वागत है। Unit third properties of liquids के जो टॉपिक्स हैं, Stokes formula and terminal velocity, इनको इस ई लेक्चर के माध्यम से हम स्टडी करने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। Stokes formula. When an object is made to fall free freely in a liquid, then initially due to the gravitation the velocity of, of the object increases, but the forces due to viscosity and buoyancy oppose this increment in the velocity. इसका मतलब है कि यदि किसी द्रव के अंदर यदि किसी ऑब्जेक्ट को फ्रीली गिरने दिया जाए तो स्टार्ट में उसके ग्रेविटेशन यानी कि उसकी जो उसका जो वेट है उसके कारण उस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बढ़ेगी। लेकिन हमें पता है कि जब लिक्विड है या कोई फ्लूइड है तो उसके अंदर विस्कोसिटी का फोर्स भी लगेगा और बॉयंसी फोर्स भी लगेगा। विस्कोसिटी का जो फोर्स है वो हमेशा अपोज करेगा उसकी वेलोसिटी को, इसका मतलब वो उसकी जो वेलोसिटी बढ़ रही है उसको अपोज करेगा। ऐसे ही जो बॉयंसी यानी कि उत्प्लावन बल है वो भी जो इंक्रीज हो रहा है वो वेलोसिटी के अंदर उसको अपोज करेगा। तो ग्रेविटेशन यानी कि उसके भार के कारण तो वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, लेकिन विस्कोसिटी और बॉयंसी यानी कि श्यानता, श्यान बल और उत्प्लावन बल के कारण उसकी वेलोसिटी बढ़ने से एक तरह से उसका विरोध किया जाएगा वेलोसिटी बढ़ने का। तो इन तीनों ही जो बल हैं उनका मिला हुआ प्रभाव हमें देखने को मिलेगा। After some time all these three forces balance each other and the object start falling with a constant velocity. This velocity is termed as terminal velocity. कुछ समय पश्चात क्या होता है कि ये सभी बल आपस में बैलेंस हो जाते हैं और जितनी वेलोसिटी वो ऑब्जेक्ट अचीव कर लेता है उसी वेलोसिटी से वो ऑब्जेक्ट उस द्रव के अंदर गिरने लगेगा। क्योंकि हमें पता है कि न्यूटन के नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु किसी निश्चित वेग से गतिशील है तो वो उसी वेग से गतिशील रहेगी जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं किया जाए। तो जब ग्रेविटेशन के कारण एक सर्टेन वेलोसिटी ऑब्जेक्ट ने अचीव कर ली है और कुछ समय पश्चात यदि शान बल और उत्प्लावन बल ग्रेविटेशन बल को बैलेंस कर देते हैं तो उस समय जब बैलेंस हो चुके हैं बल, उस समय जितनी वेलोसिटी उस ऑब्जेक्ट ने अचीव कर ली है उसी फाइनल वेलोसिटी से वो ऑब्जेक्ट गिरने लगेगा और इसे ही हम Terminal Velocity कहते हैं।
Stoke's Law, जो स्टोक वैज्ञानिक थे उन्होंने ये सिद्ध किया, Stokes had proved that if a small ball of radius r is released freely in a perfectly homogeneous liquid of infinite extension, then the force due to viscosity on the ball will be। यानी कि स्टोक ने सिद्ध किया कि यदि कोई छोटी आर त्रिज्या की गोली को यदि एक परफेक्टली होमोजीनियस, होमोजीनियस का मतलब समांगी, सभी जगह एक जैसा है, एक लिक्विड जिसका विस्तार अनंत है, उसके अंदर यदि फ्रीली उसको गिरने दिया जाए तो जब वो बॉल उसकी Terminal Velocity अचीव कर लेता है तो उस समय जो विस्कोसिटी के कारण जो फोर्स लगने वाला है उस बॉल के ऊपर, वो निम्न सूत्र से दिया जाता है, F is equal to six pi eta R V T. यहाँ पर ये जो फॉर्मूला है इसे ही हम स्टोक्स का फॉर्मूला कहते हैं और इस स्टेटमेंट को और इस फॉर्मूले को मिलाकर हम Stoke's Law कहते हैं। Where eta is coefficient of viscosity, F is equal to 6 pi eta R V. Here eta is coefficient of viscosity. जिस भी लिक्विड के अंदर वो जो ऑब्जेक्ट है, जो बॉल है, फ्रीली मूव कर रही है, तो उस लिक्विड की वो विस्कोसिटी है, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है। And V T is the terminal velocity of ball in the liquid. V T final terminal अंतिम वेग है उस बॉल का। This law is known as Stokes law and the formula is known as Stokes formula. Terminal <coughs> terminal velocity. अब किसी ऑब्जेक्ट के लिए जो फ्रीली मूव कर रहा है किसी लिक्विड में, अनंत विस्तार के लिक्विड में, उसके लिए Terminal Velocity क्या होगी उसको हम अब निकालेंगे। For this suppose a ball of radius r is falling freely in a homogeneous liquid of infinite extension. The density of ball and the liquids are rho and sigma respectively. इसका मतलब हमने माना कि एक आर त्रिज्या की कोई बॉल एक समांगी द्रव के अंदर जिसका विस्तार अनंत है में गिर रही है। बॉल जिस मटेरियल का बना हुआ है उसका घनत्व रो है और जिस लिक्विड के अंदर बॉल गिर रही है उसका घनत्व सिग्मा है। ये एक फिगर है जिससे हम समझा सकते हैं कि ये अनंत विस्तार के द्रव को हमने यहाँ पर दिखाया हुआ है। ये एंडलेस है, विस्तार अनंत है क्योंकि हमें पता नहीं है कितनी दूरी पर जाकर Terminal Velocity हमें मिलेगी। ये बॉल है और ये V T terminal velocity है। The three forces can be understood as, Gravitational force on the ball is F G downward, यानी गुरुत्वाकर्षण बल यानी कि उसके भार के कारण जो बल है हमें पता है वो नीचे की तरफ लगेगा। इसको यदि हम एफ जी से डिनोट करते हैं तो it will be equal to M G. जो उस बॉल का भार है वो एम जी के बराबर होगा और वो नीचे की तरफ लग रहा है, इससे उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। और ये जो फोर्स है यहाँ पर एम जो मास है उसको हमने वॉल्यूम की फॉर्म के अंदर लिखा हुआ है, ऑब्जेक्ट का जो मास है, और यदि वो हमने गोलाकार माना है मास तो ये किसी भी गोले का जो वॉल्यूम होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब होता है। आर यहाँ पर गोले की त्रिज्या है जो हमने मानी है। तो हमें पता है कि mass is equal to volume multiplied by density होती है, क्योंकि हमें पता है density is equal to mass upon volume, यानी द्रव्यमान बटा आयतन। तो अगर मैं द्रव्यमान को आयतन की फॉर्म में निकाला जाऊँ तो द्रव्यमान बराबर होता है आयतन गुणा डेंसिटी, आयतन गुणा घनत्व। तो यहाँ पर आयतन हो गया चार बटा तीन पाई आर क्यूब गोले का, और रो इसका घनत्व है, तो ये मास हो गया मल्टीप्लाइड बाई जी। तो इसको मैंने आयतन की फॉर्म में लिख दिया है F is equal to four by three pi R cube rho g. इसको ध्यान दें यहाँ पर। दूसरा जो बल है force of buoyancy F B upward, the liquid it is equal to the liquid's mass removed by the ball. जो उत्प्लावन बल होता है वो क्या होता है, अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को मैं किसी द्रव के अंदर डुबो देता हूँ तो जितना वो उस द्रव का आयतन हटा देता है, उस आयतन का जो द्रव्यमान होता है उसके बराबर ऊपर की तरफ फोर्स लगता है, ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जितना लिक्विड का मास डिस्प्लेस किया है उस बॉडी ने, उस मास का जो उस वॉल्यूम का जो मास है वो हमें निकालना है। तो यहाँ पर क्या होगा, द लिक्विड्स मास क्या होगा, मास निकालने के लिए यही हम वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाई डेंसिटी वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो हमें उस आयतन का पता होना चाहिए जो बॉल ने डिस्प्लेस किया है, और अगर बॉल का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यूब है तो ऑब्वियसली उतना ही वॉल्यूम वो लिक्विड का डिस्प्लेस करेगा। तो आयतन वही होगा लिक्विड का जो डिस्प्लेस हुआ है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, लेकिन यहाँ पर हम मास निकाल रहे हैं लिक्विड का, तो यहाँ पर जो डेंसिटी होगी वो बॉल की जगह लिक्विड की डेंसिटी आएगी, और लिक्विड की जो डेंसिटी हमने मानी है सिग्मा मानी है। तो यहाँ पर फोर जो मास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, चार बटा तीन पाई आर क्यूब सिग्मा। तो ये फोर्स हो गया आपका, ये चार बटा तीन पाई आर क्यूब सिग्मा, तो मास हो गया लिक्विड का, और जी से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने तो वो भार आ गया, जितना लिक्विड डिस्प्लेस हुआ उसका भार, और इसी के बराबर जो फोर्स होता है वो ऊपर की तरफ लगेगा।
नेक्स्ट जो थर्ड फोर्स है वो लगेगा due to viscosity. The force due to viscosity जो कि ऊपर की तरफ ही होगा कि वो बॉल की जो गति है उसको अपोज करेगा, उसको हम एफ वी से डिनोट कर रहे हैं। तो it will be according to the Stoke's law कि स्टोक्स ने नियम दिया था कि जब कोई ऑब्जेक्ट Terminal Velocity प्राप्त कर लेता है तो उस पर लगने वाला श्यान बल कितना होगा, F is equal to six pi eta R V T, where eta is the coefficient of viscosity of the liquid. यानी कि ईटा यहाँ पर जो लिक्विड है या जो द्रव है उसका श्यानता गुणांक है, आर बॉल की त्रिज्या है जो गिर रही है, और वी टी Terminal Velocity है। अब जब हम Terminal Velocity की बात कर रहे हैं तो Terminal Velocity का मतलब सारे फोर्स वहाँ पर जाके बैलेंस हो जाते हैं। तो जितने फोर्स ऊपर की तरफ लग रहे होते हैं और जितने फोर्स नीचे की तरफ लग रहे होते हैं वो मिलकर एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं, तभी जाके Terminal Velocity हमें प्राप्त होती है। तो जब बैलेंसिंग कंडीशन होगी तो क्या होगा, when the ball attains the terminal velocity the total upward force should be balanced by the total downward force. Therefore F G जो कि नीचे की तरफ लग रहा है should be equal to F B plus F V. ये दोनों ही फोर्स ऊपर की तरफ लग रहे हैं, तो ये एफ जी नीचे की तरफ और एफ बी और एफ वी दोनों ऊपर की तरफ लग रहे हैं, तो ये दोनों डाउनवर्ड फोर्स और अपवर्ड फोर्स एक दूसरे के यहाँ पर बराबर हो चुके हैं। ठीक है, तो ये जब बराबर हो जाते हैं तभी हमें Terminal Velocity प्राप्त होती है। स्टोक्स के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला तभी वैलिड होगा जब Terminal Velocity होगी। तो जब Terminal Velocity प्राप्त हो जाती है तो ये फोर्स आपस में downward force will be equal to the total upward force. तो यहाँ पर इनकी वैल्यू यहाँ पर रखेंगे हम, तो हो जाएगा four by three pi r cube rho sigma rho g, ये हो गया ग्रेविटेशन के कारण force is equal to four by three pi r cube sigma g plus six pi eta r V T, यानी कि force due to buoyancy and force due to viscosity, ये किसके बराबर हो गए दोनों मिलाकर, फोर्स ड्यू टू ग्रेविटेशन, यानी कि उस ऑब्जेक्ट के भार के बराबर। इन दोनों ने ये जो डाउनवर्ड फोर्स और अपवर्ड यानी कि नीचे की तरफ लगने वाला बल किसके बराबर हो जाएगा, कुल ऊपर की तरफ लगने वाले बलों के बराबर हो जाएगा। तो ये इक्वेशन है, इसको फिर हम सॉल्व करते हैं। तो after solving four by three pi r cube rho g is equal to four by three pi r cube sigma g plus six pi eta r V T, जैसे कि हम पहले देख चुके हैं। यहाँ पर पाई से पाई कट चुका है, एक आर से एक आर दोनों तरफ कट जाएगा, तो फाइनली यहाँ पर हो जाएगा six eta V T is equal to, हमने इस फॉर्मूले को रीअरेंज किया है, तो six eta V T is equal to four by three r cube rho g minus four by three r square sigma g.
तो थ्री फाइनली हमारे पास आएगा three eta V T is equal to two by three rho minus sigma R square G. V T is equal to two by nine eta rho minus sigma R square G. तो ये फाइनली हमारे पास Terminal Velocity के लिए वैलिड फॉर्मूला निकल के आ चुका है, जो कि बॉल की त्रिज्या के वर्ग के समानुपाती और जो विस्कोसिटी है उसके व्युत्क्रमानुपाती है। यानी जितनी ज़्यादा विस्कोसिटी होगी तो Terminal Velocity उतनी ही कम होगी। The formula for terminal velocity suggest that, इस फॉर्मूले से हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? देखिए, when rho is greater than sigma the V T will be positive, means the object will drown in the liquid. इसका मतलब कि यदि सिग्मा और रो का जो डिफरेंस है इस फॉर्मूले के अंदर, अगर रो ज़्यादा होगा सिग्मा से, ऑब्वियसली ये टर्म पॉजिटिव रहेगी तो वी टी भी पॉजिटिव रहेगा। इसका मतलब जो हमने जो वेलोसिटी है डाउनवर्ड मानी है, जो वेलोसिटी है ऑब्जेक्ट की वो हमने डाउनवर्ड मानी है, तो इसका मतलब वो डाउनवर्ड ही रहेगी। इसके पॉजिटिव होने का मतलब ये है। इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट उस लिक्विड के अंदर डूब जाएगा। ये कंडीशन हो गई। यदि जिस ऑब्जेक्ट को मैं लिक्विड में डाल रहा हूँ उसकी डेंसिटी लिक्विड से ज़्यादा है तो ऑब्जेक्ट लिक्विड के अंदर डूब जाएगा। It will drown in the liquid, ये कंडीशन है, ध्यान दें आप। दूसरा, if rho is less than sigma और sigma is greater than rho, the V T will be negative, means the object will not drown in the in the liquid. इसका मतलब अब इस फॉर्मूले के अंदर यदि ये सिग्मा ज़्यादा है रो से तो ये जो टर्म है वो नेगेटिव हो जाती है। ये टर्म जब नेगेटिव हो जाती है तो वी टी भी नेगेटिव हो जाएगा, और जब वी टी नेगेटिव हो जाएगा तो क्या होगा कि जो हमने डाउनवर्ड वेलोसिटी मानी है ऑब्जेक्ट की वो अब परिवर्तित हो जाएगी, वो अपवर्ड हो जाएगी। इसका मतलब अब वो ऑब्जेक्ट लिक्विड के अंदर नहीं डूबेगा। अगर हम उसको ज़बरदस्ती या लिक्विड के अंदर डालेंगे तो रिलीज़ करने पर वो ऊपर की तरफ आएगा, उसकी वेलोसिटी अब नेगेटिव डायरेक्शन में यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगी। तो इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट अब लिक्विड के अंदर नहीं डूबेगा। यदि ऑब्जेक्ट की डेंसिटी लिक्विड की डेंसिटी से कम है तो ऑब्जेक्ट लिक्विड के अंदर नहीं डूबेगा। ये कंडीशन भी आप याद रखें। और इन दोनों ही कंडीशंस पे काफ़ी सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। फॉर्मूला आपको डराइव करने के लिए पूछा जा सकता है, कोई भी न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है, कोई भी ऑब्जेक्टिव भी पूछा जा सकता है। तो आप सभी प्रकार से इस टॉपिक को आप कवर कर लें। तो आज हमने ई लेक्चर के माध्यम से unit third properties properties of liquid को कंप्लीट कर लिया है। तो आप सभी को मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने ज़्यादा आप इसको पढ़कर प्रश्न तैयार करके ऑब्जेक्टिव, न्यूमेरिकल या कोई भी सब्जेक्टिव प्रश्न है उसको आप तैयार करें, अच्छे से तैयारी करें। Good luck, thank you.